समोसा कचौड़ी भी इसके आगे सब फीके लगेंगे जब आप एक बार ये नाश्ता घर पर बनाकर खाएँगे। बनाना इसको एकदम आसान है, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Traditional Flavour में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में ऑयल गरम करेंगे। तो एक चम्मच हम इसमें लेंगे रिफाइंड ऑयल। ऑयल अच्छे से जब गर्म हो जाए, इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। ये देखिए जीरा चटकने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। स्वाद अनुसार हम इसमें डालेंगे नमक। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी। तो ये मैंने बारीक वाली सूजी ली है। एक कप पानी में हमें एक कप सूजी डालनी है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप मिक्सर ग्राइंडर में आप उसे एक बार पीस लीजिए। तो देखिए अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो करना है। लो फ्लेम पर हम इसको इस तरीके से मिलाएँगे। ये देखिए एक डो की फॉर्म में आ गया है ये। ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस एक दो मिनट में ही ये अच्छे से इस तरीके से डो की फॉर्म में आ जाता है। तो अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, हम इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो पैन में हम एक चम्मच ऑयल गरम करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, एक पिंच मैं इसमें डाल रही हूँ हींग, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो मैं इसको इस तरीके से हाथों से इस तरह मैश करके डाल रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हम इसमें। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी को डालकर हम अच्छे से मिलाएँगे। हमने केवल आलू से ही स्टफिंग बना के तैयार की है। आप चाहें तो इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, बारीक कटी हुई सब्ज़ियाँ भी डाल सकते हैं। आलू से भी ये स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनके तैयार होती है। मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ। दो से तीन मिनट हम इसे फ्राई करेंगे और ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये स्टफिंग बनके तैयार हुई है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। और ये देखिए सूजी भी अच्छे से ठंडी हो गई है। हल्की सी गर्म है ये, तो आपको हल्की गर्म ही लेनी है। और इस तरीके से जैसे आप आटा गूंथते हैं उसी तरीके से हम इसे गूंथ लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से हम इसको मसल मसल के इस तरीके से गूंथेंगे। अब हम इसे दो भागों में कर लेंगे और इसकी लोइयां बना के तैयार करेंगे।
तो हमने इसकी दो बड़ी बड़ी लोइयाँ बना के तैयार की हैं। ये देखिए, अब हम इसको बेल लेंगे। जिस तरह आप रोटियाँ बेलते हैं तो ज़्यादा पतला भी हमें नहीं बेलना है, हल्का मोटा बेलेंगे। बहुत ही आसानी से ये बेल जाता है। ये देखिए, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। बेलने के बाद हम इसको इस तरीके से साइड से कट करेंगे। तो इसकी जो किनारियाँ हैं हम साइड से इस तरह काट लेंगे और इनको अलग कर देंगे। ये देखिए, हमने इसको चौकोर शेप में इस तरीके से काट लिया है। अब हम इसको चार भागों में इस तरीके से काट लेंगे और स्टफिंग के हम छोटे छोटे बॉल्स बना के इसमें रखेंगे। अब हम इसका एक भाग उठाएँगे। तो देखिए, उठाने में बड़ी आसानी से हम इसको उठा सकते हैं, बिल्कुल भी टूटता नहीं है और ना ही चिपकता है। और इस तरीके से हम इसका एक एक कॉर्नर को इस तरीके से चिपकाएँगे, बहुत ही आसानी से चिपक जाता है। ये देखिए, और बिल्कुल भी खुलता नहीं है चिपकाने के बाद। बहुत ही बढ़िया हम इस तरीके से ये शेप बना लेंगे। अगर आपको कोई और शेप में इसकी डिज़ाइन इस तरीके से बनानी है तो आप बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये देखने में, बहुत ही बढ़िया। तो एक और मैं अभी आपको बनाकर बताती हूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से हम कॉर्नर लेंगे इसके और इस तरीके से चिपका देंगे। बहुत ही आसानी से बन जाता है और समय बिल्कुल भी नहीं लगता इसे बनाने में। इसी तरीके से हम सभी को बना के तैयार करेंगे। आप एक दिन पहले भी बनाकर इसको फ्रिज में रख सकते हैं और अगले दिन जब आपका मन करे आप इन्हें फ्राई करके गर्मा गर्म चाय के साथ खाइए। सभी को हमने इसी तरीके से बना के तैयार कर लिया है। अब एक बाउल में हम लेंगे दो चम्मच मैदा। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर या आप इसकी जगह अरारोट भी डाल सकते हैं। इससे बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनते हैं। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे कलौंजी। तो अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालिए, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक छोटा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ सफ़ेद तिल। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पहले पानी डालेंगे। पहले हमने थोड़ा ही डाला है और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। हमें इसका पतला घोल तैयार करना है बनाकर। तो थोड़ा पानी अभी मैं इसमें और डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें घोल बना के तैयार करना है।
अब नाश्ते को
हम एक एक करके इसमें डिप करेंगे इस तरीके से और गर्मा गर्म ऑयल में हम फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है।
है।
हाई फ्लेम पर हमें इनको फ्राई नहीं करना है, वरना ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको दोनों तरफ़ से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे।
ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन कलर आ गया है। तो दोनों साइड से हम अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए देखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं, ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो सूजी आलू का ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट में भी ज़रूर बताइए आपको ये recipe कैसी लगी। ये देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें प्लेट में निकालेंगे। आप भी जल्दी से बनाइए और गर्मा गर्म चाय के साथ एंजॉय कीजिए। recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.